नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज 21 नवंबर 2023 है और आज मैं इस video में बात करूंगा भारत के प्राइवेट बैंकों में से fastest growing bank IndusInd bank के शेयर्स के बारे में। जैसा कि आप लोगों को ये ज्ञात होगा कि अभी जो विश्व कप क्रिकेट का अहमदाबाद में खेला गया है, वहाँ पर आईसीसी और IndusInd Bank के बीच में कुछ करार हुए थे और वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। ग्लोबल स्तर पर इनकी प्रेजेंस और बढ़ती हुई और इनके संबंध जनता के बीच में अच्छे बनते हुए, साथ ही बैंक की जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है वो बहुत ही दमदार। इसी के चलते मैं आपको थोड़ा प्रकाश डालूंगा कि IndusInd Bank में यदि शेयर्स में निवेश करते हैं तो ये काफ़ी सुरक्षित और काफ़ी ग्रोइंग आपको नज़र आएगा। एक स्टेडी ग्रोथ आपको इसमें दिखाई देगी। दोस्तों, आज ही IndusInd Bank ने एक्सचेंज में एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना दी है और वो सूचना ये है कि जो अभी ICC men's cricket का वर्ल्ड कप 2023 का फाइनल और साथ में पूरी सीरीज़ खेली गई है, उसमें IndusInd Bank अपने आईसीसी के साथ एक ग्लोबल पार्टनर के रूप में सफलता हासिल की थी और एक एंथम कैंपेन प्रोग्राम के ज़रिए अच्छी प्रेजेंस बनाई और इस प्रोग्राम के ज़रिए IndusInd Bank ने अपने सभी वैल्यूएबल एम्प्लॉइज़, कस्टमर्स और स्टेक होल्डरों को टूर्नामेंट में बहुत ही अच्छी तरह से उनके बच्चों को भागीदारी के लिए एक अच्छा समय निकाला और उनको पार्टिसिपेट कराया ताकि वो एक नया अनुभव प्राप्त कर सकें। साथ ही दोस्तों, ये एंथम कैंपेन प्रोग्राम काफ़ी सफल रहा है और IndusInd Bank ने अब बहुत बड़ी एक सफलता उनको मिलती नज़र आ रही है कि इतने सारे विश्व कप के मैचेज हुए और ये ग्लोबल स्तर पर सारी इनके प्रसारण हुए, उसमें IndusInd Bank का शानदार प्रदर्शन आगे नज़र आ रहा है। एक अच्छी इनको एडवर्टाइजमेंट का यहाँ पर मौका मिला।
दोस्तों, जैसा कि इस एंथम कैंपेन प्रोग्राम का ICC men's cricket world cup में मेमोरेबल कई क्षण रहे। इसमें दोस्तों, जैसा कि अभी हमने बताया था कि एम्प्लॉइज़, कस्टमर्स और स्टेक होल्डरों के बच्चों ने और साथ ही पेरेंट्स ने काफ़ी कुछ बढ़ चढ़ कर के भाग लिया है। इसमें कुल बच्चे एक हज़ार चार सौ चालीस रहे और लगभग अड़तालीस मैचों में दस शहरों में, जो कि मुख्य रूप से अहमदाबाद, हैदराबाद, चेन्नई, पुणे, बंगलौर, कोलकाता, धर्मशाला, मुंबई, पुणे और लखनऊ में रहे, जहाँ पर इन सभी ने शानदार पार्टिसिपेशन किया और एक अच्छा एक्सपीरियंस प्राप्त किया। और दोस्तों, ये anthem campaign programme IndusInd bank के लिए इतनी शानदार एडवर्टाइजमेंट इसके द्वारा प्राप्त की कि इनकी ग्लोबल प्रेजेंस और मज़बूत हो चुकी है। साथ ही इनका जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है IndusInd Bank का, वो काफ़ी बेहतरीन है। दोस्तों, अभी जो 30 सितंबर 2023 को Q2 का रिजल्ट्स आया है, उसमें एक महत्वपूर्ण घोषणा की गई है IndusInd Bank के द्वारा कि लगभग इनका जो कस्टमर बेस है वो सैंतीस मिलियन तक पहुँच चुका है। साथ ही 2631 इनकी ब्रांचेज या बैंकिंग आउटलेट्स हैं। साथ ही 2903 एटीएम्स हैं पूरे कंट्री के लोकेशंस को, जिनमें से एक लाख तैंतालीस हज़ार गाँव भी कवर होते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही बैंक के जो इंडिया से बाहर ऑफिस हैं उनमें लंदन, दुबई और अबू धाबी मुख्य रूप से हैं। तो इस तरह से इंडस बैंक की ये प्रेजेंस कंट्री और आउट ऑफ कंट्री में अच्छी पकड़ दिखाई दे रही है और इनके आगे अच्छे प्रोग्राम हैं आगे बढ़ने के लिए। प्राइवेट बैंकों में फास्टेस्ट ग्रोइंग ये बैंक नज़र आ रही है। क्वार्टरली रिजल्ट्स पर एक जल्दी से नज़र डाल लेते हैं। तो दोस्तों, Q2 अभी जो फाइनेंशियल ईयर 2024 वाला आया है, यानी कि 30 सितंबर 2023 को क्वार्टर्स ख़त्म हुआ है। इसमें टोटल इनकम आई है तेरह हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ की, जबकि पिछले साल था टोटल इनकम दस हज़ार सात सौ उन्नीस करोड़। इस तरह से बढ़िया शानदार total income year on year basis पर, इधर इसी तरह से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर नज़र डालेंगे तो जून 2023 के क्यू वन में बारह हज़ार नौ सौ उनतालीस करोड़ की इनकम हुई थी और अभी आप क्यू टू सितंबर 2023 वाले में देख रहे हैं कि तेरह हज़ार पाँच सौ उनतीस टोटल इनकम हो गई। दोनों तरह से ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर शानदार इनकम बढ़ती हुई। इसी तरह से नेट प्रॉफिट पर भी नज़र डालेंगे तो अभी क्यू टू में दो हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ का नेट प्रॉफिट हुआ, जबकि पिछले साल एक हज़ार सात सौ सत्तासी करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। बढ़िया शानदार ईयर ऑन ईयर बेसिस पर प्रॉफिट। इसी तरह से क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखेंगे तो क्यू वन जो जून 2023 में अभी ख़त्म हुआ है उसमें नेट प्रॉफिट 2124 था और अभी क्यू टू में प्रॉफिट बढ़ कर के दो हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ हो चुका है। इस तरह से year on year basis, quarter on quarter basis पर एक कॉन्स्टेंटली नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ, इनकम बढ़ती हुई और प्रॉफिट बढ़ता हुआ, ये किसी भी कंपनी या बैंक के लिए बहुत ही अच्छी बात होती है। अब दोस्तों समझ लेते हैं कि आज क्या क्लोजिंग बनी है स्टॉक मार्केट्स में IndusInd Bank की। दोस्तों आज इसका share एनएसई पर 1502 पर बंद हुआ है। एक तरह से फ्लैट बंद हुआ था क्योंकि इससे पहले वाले कल को एक हज़ार पाँच सौ चार रुपये अस्सी पैसे पर था। दोस्तों जैसा कि आज 21 नवंबर 2023 है और आज इसका हाई गया था एक हज़ार पाँच सौ सात, लो एक हज़ार चार सौ चौरानवे और क्लोजिंग आप देख रहे हैं एक हज़ार पाँच सौ दो पर। अब दोस्तों जो 52 वीक्स हाई बना था IndusInd Bank का वो 15 नवंबर 2023 को एक हज़ार पाँच सौ अड़तीस पर, 52 वीक्स लो एक फरवरी 2023 को नौ सौ नब्बे रुपये। इस तरह से अभी भी 52 वीक्स हाई के बिल्कुल नज़दीक शानदार ब्रेकआउट की पोजीशन पर इस समय कायम है। आप यदि इसका चार्ट देखेंगे तो लगातार मार्च के बाद से इसमें शानदार रैली चल रही है और इस समय 52 वीक्स हाई बनते हैं और फिर थोड़ी सी गिरावट आ जाती है, लेकिन जो एक कॉन्स्टेंटली इसमें ग्रोथ नज़र आ रही है, आप चाहे शेयर्स की बात करें चाहे फाइनेंशियल परफॉर्मेंस, शानदार इसमें ब्रेकआउट्स नज़र आ रहे हैं और आगे चल कर के इसमें ये रफ्तार बनी रहेगी। एक कॉन्स्टेंटली ग्रोथ है इसमें, धीरे अवश्य है लेकिन एक आपको कॉन्स्टेंटली धीरे धीरे आगे बढ़ने का इसमें मौका है। सुरक्षित और लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा investment का इसमें मौका है। तो Indusind Bank के शेयर्स को ख़रीदने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए आप विचार कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन बैंक है। Investment पर्पज़ से लॉन्ग टर्म में आप इसमें डाल सकते हैं। अच्छा ग्रोथ है इसमें, multibagher शेयर्स को कह सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही video को भी लाइक कर दें, share भी कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।